आज की वीडियो में हम बात करेंगे वेवसाइक नियोजन समर्थे के बारे में बिजनेस प्लाइनिंग कंपिटेंज तो जैसे कि आपको पता है उद्मिय शम्ताओं के बारे में बात कर रहे हैं उद्मिय शम्ताओं में हमने जोकिम धारन शम्ता पढ़ ली नेडायक नेत्रतुव शम्ता पढ़ ली अब हम आज की वीडियो में पढ़ेंगे लास्ट अपन वेवसाइक नियोजन सामर्थे के बारे में तो वेवसाइक नियोजन सामर्थे क्या है झाल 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 तो नियोजन सामर्थे में उद्मी यह निर्ने करता है कि वविश्य में किन उद्यश्य के पूर्टी के लिए कौन कौन से कार्य किये जाएंगे तरह यह कार्य किसके द्वारा और कब संपन किये जाएंगे वैं इन में किन नियमों नीतियों वैं तो यह होता है व्यवसाइक नियो जन सामवरते हैं अब व्यवसाइक नियो जन सामवरते हैं तो आवश्य कौन कर दो व्यवसाइक नियो जन सामवरते हैं तो आवश्य कौन कौन से होंगे झावार में तो क्बस्टी झावरते हैं कि도 दो पावश्य कौन सामवरते हैं झाल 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 तो यह सारे पॉइंट इसके आविश्यक गुण है उद्मी को अपने वेवसाय के उद्धिश योकिस्पस्ट जानकरी होने चाहिए उद्मी में परिवतन एवं नवाचार करने के योग्यता होनी चाहिए अवसरों को पहचान करने के शमता होनी चाहिए मित्वईता से नियोजन करने के शमता होनी चाहिए उसे नीयोजन से समधे सब्सक्त्राशाथ समय का पाबंध होना चाहिए उसमे पूरवा नुमान करने की शमता होने चाहिए तो यह सारे वैवसाइक नीयोजन सामर्थे में आते हैं यह सारे कोइंट अगर इसी उद्मी में यह सारी होकेता है तो वो एक अच्छा उध्मी बन सकता है तो आज की वीडियो में हमने वेवसाइक नियोजन सामर्थे के बारे में बात की है आज की वीडियो में हम इतनी बात करेंगे फिर हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए धिनने बात झाल झाल